रतलाम विधायक Paras Sklecha ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार के पास प्रदेश में हो रही शराब बिक्री की जानकारी नहीं है। सकलेचा ने विधानसभा परिसर में मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि शराब व्यवसाय को लेकर उन्होंने विधानसभा में प्रश्न लगाया था, जिसके माध्यम से पूछा गया था कि प्रदेश में शराब दुकानों की संख्या और उनसे प्राप्त होने वाली राशि की पिछले पाँच साल की जानकारी दी जाए।
राजधानी के अंदर दर्ज हुए, जो संख्या 11 है, जो अन्य जिलों से कई तीन गुना लगभग ज़्यादा है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि उन एक प्रकरण में से अभी तक मात्र 20 प्रकरणों के अंदर ही लोगों को सजा दिला पाए। इसके अतिरिक्त प्रदेश में पिछले तीन साल में बलात्कार के जितने प्रकरणों पर न्यायालय ने फैसले लिए, उन फैसलों में मात्र कुल फैसले लिए न्यायालय ने एक हजार आठ सौ छप्पन और उन फैसलों में मात्र 20 प्रतिशत को ही सजा मिली और 80 प्रतिशत लोग उन फैसलों में बरी हो गए। यह इस बात को इंगित करता है कि पुलिस बलात्कारियों के प्रकरण में ढंग से प्रकरण को दर्ज नहीं करती, चालान प्रस्तुत नहीं करती और अपराधियों के खिलाफ सशक्त माहौल बनाने का प्रयास नहीं।
उन्होंने बताया कि राघव जी ने इस प्रश्न का लिखित जवाब दिया है, लेकिन पिछले पाँच सालों में कितनी शराब बेची गई है इसका जवाब नहीं दिया गया। साथ ही ये भी जानकारी नहीं दी गई कि कौन कौन सी शराब कितने कितने कीमत में बेची जा रही है। कैमरा पर्सन डैनी खान के साथ वैष्णवी चौधरी, EMS न्यूज़ भोपाल।